Hello friends, welcome back to the BikeDirector channel. आज हम बात करेंगे होंडा स्कूटर के बारे में। Activa 6G six generation model आप ये देख रहे हैं, आता है सिंगल इंजन ऑप्शन के साथ। यहाँ मिलते हैं आपको total four variants, standard, deluxe and anniversary edition में भी आप स्टैंडर्ड या Deluxe ले सकते हैं। शुरू होता है seventy nine thousand two hundred rupees से लेके eighty two thousand eight hundred rupees on road price New Delhi. ये जो आप सामने वेरिएंट देख रहे हैं ये है Deluxe variant, जो पड़ेगा आपको on road eighty one thousand one hundred rupees का एंड इसका Ex-Showroom है sixty nine thousand five hundred eighty nine rupees का। यहाँ मिल जाती है आपको होंडा की बैजिंग। इधर मिलते हैं आपको एलईडी हेडलैम्प्स क्रोम इंसर्ट के साथ Deluxe variant में। टर्न इंडिकेटर मिलेंगे आपको हेलोजन बल्ब में एंड फ्रंट सेक्शन में मिल जाता है क्रोम एक्सेंट का काम, जो बना रहा है इसकी लुक को काफ़ी प्रीमियम। कुछ ऐसा दिखता है इसका फ्रंट प्रोफाइल लुक। कुछ इतने साइज़ का आपको मड गार्ड मिलता है। डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं मिलता आपको activa 6G में। टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलता है आपको इधर, जो बनाता है इसकी राइड को कंफर्टेबल। कॉम्बी ब्रेक सिस्टम का भी फीचर मिल जाएगा आपको इधर, जो है स्टैंडर्ड फीचर। ऑरेंज कलर का रिफ्लेक्टर मिलता है आपको दोनों साइड। ट्वेल्व इंच का टायर मिलेगा आपको इधर। एंड टायर रेशियो की बात करें तो मिलेगा आपको नाइन्टी बाई नाइन्टी का। ये है ट्यूबलेस टायर। एलॉय व्हील्स का ऑप्शन नहीं मिलता आपको activa 6G में। यहाँ मिलेंगे आपको शीट मेटल व्हील्स। कुछ इतना आपको लेग रूम मिल जाएगा। Black कलर का मिलता है आपको इनर पैनल और यहाँ पे है इन्फॉर्मेशन टायर प्रेशर के बारे में, लगेज हुक, ये इसका मल्टी फंक्शन यूनिट। इधर से आप फ्यूल लिड को भी खोल पाएंगे एंड अंडर सीट को होंडा का लोगो हैंडल बार पे। कुछ ऐसी दिखती हैं इसकी सीट्स। Black कलर की सीट्स मिलती हैं आपको, कंफर्टेबल सीट्स मिलेंगी आपको इधर। हैंडल बार मिलता है आपको सिल्वर फिनिश में और यहाँ पे ही मिल जाता है आपको silent start with ACG starter motor का फीचर, जो मिलता है आपको activa 125 में। Side foot rest black colour में और यहाँ पे मिल जाती है आपको बैजिंग activa 6G की। नीचे है HET यानी कि Honda eco technology. ESP technology का भी फीचर मिल जाता है आपको activa 6G में। ESP stand for enhance smart power. इस टेक्नोलॉजी की मदद से आपको माइलेज मिलती है ज़्यादा। होंडा के अकॉर्डिंग अब आपको दस परसेंट ज़्यादा माइलेज मिलेगी इस BS6 engine के साथ, जो है single cylinder fan cooled four stroke SI engine. one zero nine point five one C C का इंजन है ये, जो प्रोड्यूस करेगा seven point seven B H P की पावर eight point seven nine N M torque के साथ। इधर मिल जाती है आपको प्रोग्राम फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी। ये सब फीचर्स मिल जाते हैं आपको activa 125 में भी। आप रिव्यू देख सकते हैं ऊपर आई बटन से। एंड रियर सेक्शन में सस्पेंशन मिलता है आपको three step adjustable spring loaded hydraulic का। एंड रियर टायर साइज मिलेगा आपको टेन इंच में। रेशियो की बात करें तो मिलेगा आपको नाइन्टी बाई हंड्रेड का। ट्यूबलेस टायर, ये किक स्टार्ट के लिए। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो मिलता है आपको 171 mm का। और ये इसका मेन स्टैंड। आइए इसका राइट हैंड साइड का प्रोफाइल देखते हैं। यहाँ पे भी आपको मिल जाता है side foot rest black colour में। और इधर भी मिल जाएगी आपको activa 6G की बैजिंग। मेटल बॉडी मिलती है आपको। राइट हैंड साइड में मिलेगा आपको इसका साइलेंसर।
Black इंसर्ट के साथ। साइलेंट स्टार्ट का फीचर मिलता है आपको इधर activa 6G में विद ACG। ये इसका रियर टायर साइज़ आप देख सकते हैं। शीट मेटल व्हील रेशियो मिलता है आपको 90 बाई हंड्रेड का। ट्यूबलेस टायर मिलते हैं आपको आगे और पीछे। एंड ड्रम ब्रेक्स का ऑप्शन मिलता है आपको आगे और पीछे। 130 थर्टी mm साइज़ मिलेगा आपको दोनों ब्रेक्स में। यहाँ मिल जाता है आपको रिफ्लेक्टर मड गार्ड के ऊपर। और यहाँ मिल जाती है आपको हेलोजन बल्ब के साथ इसकी tail light, switch turn indicator, headlamp मिलता है आपको एलईडी में। और ऊपर मिलता है आपको double lid external fuel fill. कुछ ऐसा दिखता है इसका complete rear profile Honda Activa 6G का। ये है Deluxe variant. एंड इसकी सीट हाइट की बात करें तो मिलती है आपको सेवन सिक्स फाइव एम एम की, सात सौ पैंसठ एम एम की सीट हाइट मिलेगी। और कुछ ऐसा दिखता है इसका हैंडल बार। एंड कुछ इतने साइज़ के आपको मिरर्स मिल जाते हैं राइट एंड लेफ्ट। और इधर मिलता है आपको एनालॉग में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, डिजिटल नहीं मिलता। प्रोग्राम फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी की बैजिंग मिलती है आपको इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। नीचे मिलेगी आपको होंडा की बैजिंग। इधर मिलता है आपको engine start stop switch right hand side पे। लेफ्ट हैंड साइड पे है पासिंग लाइट का स्विच, उसके नीचे इंडिकेटर का स्विच और उसके नीचे हॉर्न। और यहाँ पे कोई स्टोरेज स्पेस नहीं मिलता। इधर मिलता है आपको मल्टी फंक्शन यूनिट। इधर मिल जाएगा आपको one push centre lock system. कुछ इस तरीके से आप इसको शट कर पाएंगे एंड चाबी से ही खोल पाएंगे। कुछ ऐसी दिखती हैं इसकी कीज़, दो कीज़ मिलती हैं आपको। कुछ ऐसा मिल जाता है आपको इसका design. And under seat storage and fuel lid को खोलने के लिए कुछ इस तरीके से आप इसको खोल सकते हैं। इधर से आप इसको पुश करना पड़ेगा और यहाँ पे मिल जाती है आपको अच्छी खासी स्टोरेज स्पेस इस सेगमेंट के हिसाब से। यहाँ पे मिल जाएगी आपको फर्स्ट एड किट, ये टूल किट, कभी होल्स मिल जाते हैं आपको इधर। ये डायरेक्ट कम्पीट करती है टी वी एस जुपिटर से। उधर मिलता है आपको एलईडी लाइट का फीचर जो इधर देखने को नहीं मिल रहा। टी वी एस जुपिटर का रिव्यू आपको दिख जाएगा ऊपर आई बटन से, आप देख सकते हैं। सीट के पीछे मिलती है आपको होंडा की बैजिंग। और इसी तरीके से आप इस फ्यूल लिड को भी खोल पाएंगे जब इसको आप पुश करेंगे। यहाँ मिलता है आपको double lid external fuel fill का फीचर जो मिलता है आपको एक्टिवा 125 BS6 में भी। इधर मिल जाएगी आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी 5.3 लीटर्स की। एक बारी में आप 5.3 लीटर्स का पेट्रोल डलवा सकते हैं honda Activa 6G में। और इस तरीके से आप इसको बंद कर पाएंगे ईजीली। एंड मिरर के पीछे आपको कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलेगी Black कलर में, क्रोम नहीं मिलती आपको। और कुछ ऐसी क्वालिटी मिलती है आपको इधर। ये है एक्सेलरेशन, फ्रंट ब्रेक, ये रियर ब्रेक। आइए स्कूटर को स्टार्ट करके देखते हैं। कुछ ऐसा व्यू मिलेगा आपको नाइट में इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का जो मिलता है आपको एनालॉग। सीट हाइट मिलती है आपको सात सौ पैंसठ एम एम की।
एंड कुछ ऐसा दिखेगा Honda Activa 6G side profile से। डायमेंशंस की बात करें तो लेंथ मिलेगी आपको one eight double three M M की, विड्थ है सिक्स नाइन सेवन, हाइट है one one five six and wheel base है one two six zero M M का। और यहाँ मिल जाता है आपको वन सेवेंटी वन एम एम का ground clearance and curb weight मिलेगा आपको एक सौ सात किलो का। और इसकी सीट लेंथ की बात करें तो मिलेगी आपको सिक्स नाइन टू एम एम की Honda Activa 6G में। Colour Options की बात करें तो यहाँ मिल जाते हैं आपको total six colour options. Blue metallic colour आप ये देख रहे हैं, इसके अलावा आपको मिलता है Grey Metallic, कुछ ऐसा दिखता है कलर। और मिलेंगे आपको yellow metallic, pearl red, pearl white and black जैसे Colour Options. ये है Grey Metallic कलर, कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलती है आपको। आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट कलर लगता है कमेंट्स में बताइए। हेड टू हेड कंपैरिजन आप देख सकते हैं इन दोनों कलर में। अंडर बोन फ्रेम टाइप मिलता है आपको Honda Activa 6G में। और इसके एलईडी हेडलैम्प्स की बात करें तो कुछ ऐसे लगेंगे ऑन होने के बाद, जो मिलते हैं आपको Deluxe वेरिएंट के साथ ही। अगर आप Standard लेते हैं तो उधर मिलते हैं आपको हेलोजन बल्ब, यहाँ मिलेंगे आपको एलईडी बल्ब। कुछ ऐसे दिखती है फ्रंट प्रोफाइल लुक और कुछ ऐसे दिखते हैं इसके हेलोजन टेल लाइट्स ऑन होने के बाद। तीन साल की वारंटी मिलती है आपको standard Honda Activa 6G में। आप उसको एक्सटेंड भी करा सकते हैं और तीन साल, यानी कि टोटल सिक्स ईयर्स की आपको वारंटी मिल जाती है Honda Activa 6G में। और कुछ ऐसा मिलता है आपको पासिंग लाइट का फीचर Honda Activa 6G में। एलईडी हेडलैम्प्स मिलते हैं आपको Deluxe वेरिएंट के साथ ही। अगर आप Standard लेते हैं तो उधर मिलते हैं आपको हेलोजन हेडलाइट्स। एनिवर्सरी एडिशन भी आप ले सकते हैं दोनों वेरिएंट्स के साथ। गुड़गांव हरियाणा इंडिया में इसकी असेंबली होती है Honda Activa 6G की। एंड इसकी बैटरी की बात करें तो मिलती है आपको थ्री एम पी आर की। ये है इसका front profile look turn indicator के साथ। टर्न इंडिकेटर मिलता है आपको हेलोजन बल्ब में, लाइक टेल लाइट्स। तो दोस्तों कैसा लगा आपको Honda Activa 6G? आपके हिसाब से कौन सा value for the money model है, टी वी एस जुपिटर या Honda Activa 6G? Comments में बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.